नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं all India Anganwadi news channel और यहाँ पे आज हम लोग बहुत बड़ी बड़ी खबरें लेकर के आए हैं। दोस्तों, बहुत से राज्यों से खबरें हैं, आप लोग बराबर देखना और सभी राज्यों से हैं ज़्यादातर। और आपको बता दूँ जहाँ जहाँ मानदेय आने लगा, कितना आने लगा है और कौन से महीने का है दोस्तों, ये सारी जानकारी आप लोगों को हम शेयर करने वाले हैं। तो आप देखिए, आप लोगों को हम दिखाते हैं। पहले तो आप लोगों को ये बता दूँ कि जो खबरें हैं लगातार आती रहेंगी, आप लोग जो है चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को दोस्तों लाइक फटाफट कर दो, वीडियो देखने से पहले ही लाइक कर दो क्योंकि वीडियो में बहुत दम है और वीडियो में बहुत सी जानकारी हम देने वाले हैं आप लोगों को। और कमेंट जरूर करना। तो ये देखिए बराबर एक एक करके खबरें देंगे आप लोगों को। पहले दिखा दूँ, बहुत सी खबरें आप लोगों के लिए मैं लेकर के आया हूँ यहाँ पे। और उत्तर प्रदेश से जैसे कि खबरें आप लोगों को बता दूँ तो यहाँ से भी सबसे पहले स्टार्टिंग करेंगे, उसके बाद में सभी जिलों के से और सभी राज्यों से यानी कि हम देने वाले हैं। और दोस्तों कल ये मैंने वीडियो जो बनाया था, इसको बहुत से लोगों ने देखा होगा वाकई में, और वीडियो कैसा लगा था आप लोग कमेंट करके बताना, क्योंकि यहाँ पे सच्चाई हम दिखाते हैं। कल जो मैंने जानकारी दी थी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट पक्की थी और इतना ही मानदेय आ रहा था। आज को लेकर क्या खबर है, बहुत बड़ी खबरें हैं। पहले उत्तर प्रदेश वाले देखें, बाकी के सभी लोगों को हम लगातार दिखाते रहेंगे। आप लोग वीडियो स्किप मत करिए, आराम से वीडियो को देखिए। ये देखिए, समस्त आंगनबाड़ी संघ के प्रदेश अध्यक्ष एवं महामंत्री को सूचित किया जाता है कि दिनांक 15 से 19 नवंबर को, आप लोग देख रहे हैं 15 और 19 को जो है सम्मेलन होने जा रहा है। तो सम्मेलन किस लिए होने जा रहा है, आप लोगों के मानदेय को लेकर के ये बात की कही जा रही है संगठनों के द्वारा। तो आप लोगों को बता दूं 15 से 19 नवंबर जो अभी आने वाला है दिवाली के बाद में, तो ये समझ लीजिए तब आप लोगों का जो है मानदेय बढ़ेगा। उसको लेकर के खबरें हैं, फिर उसके बाद में हम बताएंगे मेरे ख्याल से ये बात सही है या गलत है, सब कुछ आप लोगों को हम समझाने वाले हैं, क्योंकि भरोसा हम लोग किसी पर कर नहीं सकते हैं। तो 15 से 19 नवंबर 2018 के बीच लखनऊ में जो है आंगनबाड़ी कर्मचारियों का महासम्मेलन होना है, जिसमें मुख्यमंत्री जी और भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे जी जो है मुख्य, मुख्य जो अतिथि होंगे। तो ये देखिए दो बड़े बड़े नेता लोग वहाँ पे आने वाले हैं, यानी कि मुख्यमंत्री भी आएंगे, योगी भी आएंगे। इसीलिए ये खबर बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि और ये भी हो सकता है कि ना भी आए, संगठन वाले जो है अपनी अपनी बड़ाई करने के लिए सब कर रहे हो, लेकिन हम लोगों को वेट तो करना होगा। और पंद्रह को, क्योंकि पंद्रह को जो है साइमा जमील जी वो धरना करने वाले थी, तो हो सकता है उनके धरने को ये बर्बाद करने के लिए पंद्रह से उन्नीस नवंबर की डेट रख दी गई, क्योंकि ऐसा ही किया जाता है हमेशा। इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो आप लोग बस वेट करिए नौ तारीख को, और इसके बाद में क्या लिखा हुआ सारा पढ़ के आप लोगों को हम बताते हैं। तो उपरोक्त के संबंध में जो समस्त संघ के जो दो पदाधिकारी दिनांक नौ ग्यारह दो हज़ार अट्ठारह को, यानी कि सात तारीख को आपका दीपावली है, उसके दो दिन बाद यानी कि दूसरे दिन ही नौ तारीख को जो है इसी महीने ग्यारह तारीख को यानी कि और यानी कि नौ तारीख को ग्यारहवें महीने में, तो इसी महीने में बात चल रही है। और नौ तारीख को जो है दस बजे वाराणसी सर्किट हाउस में जो है सम्मेलन हेतु जो बैठक होनी है तो उसमें दो संगठन जाएँगे, उनकी मीटिंग होगी, उसके बारे में जो भी जानकारी होगी आप लोगों को देंगे। आप लोग चैनल से जुड़े रहिए, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और ये देखिए, जिसमें डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे जी की अध्यक्षता में जो है सम्मेलन की तिथि, समय व स्थान की संख्या निर्धारित होने के साथ मानदेय वृद्धि की घोषणा व लागू करने की तिथि पर अपना अपना विचार रख सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं के लिए सादर आमंत्रित भी किया गया है। तो ये समझ लीजिए, अभी नौ तारीख को जो बैठक होगी तो उसमें ये तिथि वगैरह सब डिसाइड कर ली जाएँगी कि कब सम्मेलन बुलाएँगे। उनके हिसाब से जो है सम्मेलन 15 से 19 नवंबर के बीच में ही डेट रखी जाएगी, जैसा ये लोग बता रहे हैं। और आप लोगों को हम हर एक न्यूज़ देते रहते हैं, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, बैठक में आने हेतु तत्काल अपना विचार दें ताकि एक घंटे के बाद सूचना जो है लखनऊ भेजनी है। तो नोट विचार जिम्मेदारी के साथ रखना है और आना है। यहाँ पे नोट दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं क्या क्या आप लोगों को करना है। और बाबूलाल मौर्य जो है जिला अध्यक्ष वाराणसी से उत्तर प्रदेश राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ, मोबाइल नंबर वगैरह भी इन्होंने दिया है। आप लोगों को और बता दूँ, और फ़ोन वगैरह आते रहते हैं, मैं आप लोगों को मना करता हूं कि हमारे जो ग्रुप से लोग जुड़े हुए हैं, आप लोग बेवजह जो है फ़ोन मत किया करें। और क्योंकि हमारे पास जो एक तो वैसे भी जो संगठनों से जुड़े हुए कार्यकर्ता हैं, उनसे उनके फ़ोन आते हैं प्रदेश अध्यक्ष वगैरह के लोगों के, तो हम उनसे संपर्क करें या आम लोगों से, तो हम लोगों को आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म बना के रखा है, वहाँ पे हम लोगों को आप लोगों को पूरी जानकारी देते हैं। ये देखिए, ये हैं योगी आदित्यनाथ जी, तो हो सकता है ये पधारें, और क्योंकि ये भी हो सकता है क्योंकि पंद्रह तारीख को जो है साइमा ज़मीर संगठन के द्वारा वो करने जा रही हैं दीदी धरना अपना, तो अनिश्चितकालीन करने जा रहे हैं, तो इसी को देखते हो सकता है ये लोग धरना रोकने का प्रयास हो, क्योंकि सभी संगठन वाले अब जो है अपनी कमर कसे हुए हैं। किस बात को लेकर मानदेय बढ़वाने को लेकर नहीं कसे हैं, ये लोग हवा में तीर मार रहे हैं, ये लोग बस खुद क्रेडिट लेना चाहते हैं। ये सो अब आगे आगे खबरें इसीलिए इनको ये लोग अपने अपने विभाग से जारी करते रहते हैं, अपने अपने संगठनों से, कि आगे जब न्यूज़ फैले तो इनको सभी लोगों को लगे कि हाँ मेरे संगठन के द्वारा मानदेय बढ़वाया गया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। वोट को देखते हुए, राजनीति को देखते हुए सरकार फैसला लेगी, इस बात पर मैं अमल करता हूँ, आप लोग भी करते हैं, सभी लोग जो जानते हैं, पढ़े लिखे हैं वो सब जानते हैं, क्योंकि अभी तक संगठनों में इतनी ताकत नहीं थी, क्यों आज तक जो एक नहीं हो सकता है वो मानदेय कैसे बढ़वा सकता है, आप लोग खुद से विचार करना। और ये देखिए झारखंड से है, बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, झारखंड में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को मिली है दिवाली का तोहफा। हम सभी राज्यों से खबरें लाते हैं, आप लोग वेट किया करें खबरों का, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, नोटिफिकेशन आपकी बेल ऑन होगी तो हमारी खबरें आपको फटाफट मिलती रहेंगी। और ये देखिए झारखंड सरकार ने राज्य की जो है राज्य की, ये गलत यहाँ पे लिखा हुआ है, राज्य को दिया है सरकार ने, उनका मानदेय बढ़ा दिया है, यानी कि तोहफा सरकार ने दिया है इस दिवाली को लेकर पाँच हज़ार नौ सौ रुपये दिए हैं झारखंड में, और दो हज़ार नौ सौ पचास रुपये प्रतिमाह कर दिया है। यानी कि और मुख्यमंत्री रघुवार रघुवर दास जी जो हैं उनकी अध्यक्षता में जो है सोमवार को हुई मंत्रिमंडल की बैठक, यानी कि कल जो बैठक हुई थी, और बैठक में यह फैसला लिया गया कि यह भी पढ़ें और दिया हुआ है। राज्य सरकार के जो प्रवक्ता हैं उन्होंने बताया कि मंत्रिमंडल के फैसले के बाद राज्य में जो है आंगनबाड़ी केंद्र की सेविकाओं का मानदेय चार हज़ार चार सौ रुपये से बढ़ाकर जो है पाँच हज़ार नौ सौ रुपये प्रतिमाह कर दिया गया है। तो उन लोगों का मानदेय कर दिया गया है और उन्होंने बताया कि इसी तरह आंगनबाड़ी सहायिकाओं का मानदेय जो है दो हज़ार दो सौ रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार नौ सौ पचास रुपये प्रतिमाह कर दिया गया है। लेकिन बात यहीं पे हम करें अगर न्याय की और एक अच्छी सोच को लेकर, तो बढ़ा तो आप लोगों का पूरे देश में जो केंद्र सरकार के द्वारा मानदेय बढ़ाया गया था वो आप लोगों ने देखा, पंद्रह सौ रुपये जो आंगनबाड़ियों की वृद्धि की गई थी, बारह सौ पचास रुपये मिनी की की गई थी और सात सौ पचास रुपये सहायिकाओं की की गई थी और आशाओं का जो है डबल कर दिया गया था प्रोत्साहन राशि। तो ये चीज़ें थी, लेकिन वो क्या कहने कह रहे थे कि एक नवंबर को हम बढ़ा हुआ मानदेय आप लोगों के खाते में आ जाएगा, जैसा कि आप लोगों के खाते में अभी तक नहीं आया, आया है जिसके खाते में तो सिर्फ चार हज़ार आए हैं, कहीं कहीं लोग कह रहे हैं तीन ही हज़ार ही आए हैं। अब बताइए ये कैसे हम लोग मान लें कि मानदेय आपने बढ़ा दिया है और ये पंद्रह सौ रुपये फिर कहाँ गए, पंद्रह सौ रुपये कहाँ गए जब चार ही हज़ार आया, पचपन सौ आना चाहिए था लेकिन वो आया नहीं। तो लोगों में काफ़ी रोष है, लोगों को अभी ये शक भी है कि ये भी हो सकता है कि मानदेय बढ़ाया ही ना हो सरकार ने, हम लोगों को सिर्फ जुमले दे रहे हैं, क्योंकि आज तक तो जुमले मिले हैं तो भरोसा किसी को हो नहीं रहा है। और कैसे हो भरोसा जब तक अगर यही मौका था सरकार को टाइम पर पैसा भेज देते दिवाली के पहले, या तो इनको बोलना नहीं चाहिए था, ये ये ना कहते कि एक दिवाली एक नवंबर को यानी कि आपके खाते में पैसा आ जाएगा जो बढ़ा हुआ है और दिवाली आप नए पैसे से मनाएंगे। ये आप लोग खुद ही सुने होंगे टीवी वगैरह पे, चैनल वगैरह पे, हर जगह देखा होगा, खुद ही बोल रहे थे और खुद ही बात पर अमल नहीं कर पाए। जब केंद्र सरकार में बैठे मोदी जी इस बात को को अमल नहीं कर पाते तो आप राज्यों पे मुख्यमंत्रियों पे इतना भरोसा हम लोग कैसे कर सकते हैं वो लोग अप, अपनी बात पर अमल करेंगे। तो ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत भी नहीं है कि दिवाली पर ये तोहफा है, तोहफे तो ऐसे दो महीने पहले दिए थे वो भूल गए। अब ये चीज़ें हैं, आप लोग खुद से सोचना। पिंक मतदान केंद्र पर तैनात रहेंगे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता। मेरा देखो मतलब यही है, सीधा सीधा आप लोगों को सच्चाई दिखाते हैं, जो सच है वो हम बताते हैं और बाकी आप लोग खुद ही जान रहे हो, इतने साल हो गए आज तक कुछ नहीं हुआ तो आगे भी हो जाएगा, इसकी गारंटी क्या है भाई। संगठन वाले तो बोल देते हैं बस निकल जाते हैं। सीहोर से ये न्यूज है, मतदान दिवस पर जो है हर गुलाबी मतदान केंद्र पर महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की तैनाती की जाएगी। तो आप लोग ध्यान देना, और निर्वाचन हो या बीएलओ, हर क्षेत्र से हम आप लोगों को खबरें देते रहते हैं आपके विभाग की। और देखिए सीहोर मतदान दिवस पर गुलाबी मतदान केंद्र पर महिला एवं बाल विकास विभाग के द्वारा एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की नियुक्ति नियुक्ति की जाएगी। और सोमवार को जो है कलेक्ट्रेट के समकक्ष जो है आयोजित समय सीमा बैठक में कलेक्टर व जिला निर्वाचन अधिकारी तरुण कुमार जो है पिथौड़े के निर्देश दिए गए हैं। और आगे आप लोगों को दिखाते हैं जैसे कि सभी विद्यालय और आंगनबाड़ी केंद्रों से सदर बीडीओ ने मांगी बच्चों की सूची। तो सदर बीडीओ की अध्यक्षता में जो पीएचसी में जो पल्स पोलियो अभियान एवं एमआर यानी कि मीजल्स रुबेला, जो आप इसके इसको लेकर मैंने एक वीडियो बनाया था मीजल्स वगैरह को लेकर, जो लोग बराबर चैनल से जुड़े उनको हमेशा खबरें मिलती रहती है। अब अगर आप नए हो चैनल से, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि सब्सक्राइब कर लेना। सच्चाई आज के टाइम पे बहुत ही कम ही लोग दिखा रहे होंगे, जो दिखा रहे होंगे उनको मेरा सैल्यूट है। और उसके और आगे हम लोग आप लोगों को बताते हैं।
और ये देखिए, इसके बारे में बताएँ क्या मेन मेन चीज़ें वो मैंने बता दी, और भी जो खबरें हैं ज़्यादा से ज़्यादा देने का आप लोगों को प्रयास करेंगे। तो इसमें मेन चीज़ ये है कि उन्हें भी जो है आंगनबाड़ी किसको और थोड़ा ऊपर से हम पढ़ के बता दें ताकि जो टीकाकरण में किसी तरह की कोताही ना हो तथा कोई बच्चा छूट ना जाए। यही निर्देश उन्होंने प्रखंड बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को दिए। उन्होंने उन्हें भी आंगनबाड़ी केंद्रों से उनके पोषक क्षेत्र से जो है नौ माह से सोलह माह से बच्चों की सूची जो है वगैरह वगैरह मांगी गई है और छः से छः साल से पंद्रह साल। तो ये सब चीज़ें हैं, आप लोगों को खुद ही पता हो जाएँगी धीरे धीरे, लेकिन हम आप लोगों को सबसे पहले सचेत कर देते हैं हर चीज़ को लेकर। और ये देखिए पीएम आवास सात जो है निश्चय योजना व आंगनबाड़ी में धांधली में बगहा एक वीडियो पर होगी कार्रवाई। तो बगहा से जो है ये खबर है, एक प्रखंड में प्रधानमंत्री आवास योजना सीएम सात निश्चय योजना व आंगनबाड़ी केंद्रों पर बरती जा रही धांधली में ये लेकर के ये लेटर है। आप लोगों को मैं इसीलिए दिखाता हूँ हर क्षेत्र से, और जो भी अच्छी खबरें हैं आप लोगों को मैं दिखाने का प्रयास करता हूँ आपके विभाग की। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं पत्र वगैरह भी जो भी सरकारी पत्र जारी किए जाते हैं हम आप लोगों को वो भी प्रोवाइड करते हैं, और संगठनों के द्वारा जो भी पत्र जारी किए जाते हैं वो भी आप लोगों को इसी चैनल के माध्यम से मिलते हैं। तो ये देखिए आप लोग इसको देख सकते हैं, धांधली को लेकर ये है मामला आया था और मुख्यमंत्री को जो है इसको लेकर के पत्र भी लिख दिया गया है। तो जिन लोगों को ये खबर पता होगी यानी कि ये उसी जगह से होंगे तो उन लोगों को ये ज़्यादा अच्छी लगेगी। और ये बता दूँ ज़िले में जो है तीन करोड़ अट्ठाईस लाख से बनाए जाएंगे चौंतीस नए आंगनबाड़ी केंद्र। तो ये खबर है हरियाणा से, आप लोगों को मैं बता दूं। एडीसी डॉक्टर मुनीष नागपाल ने कहा है कि जिले में चौंतीस नए आंगनबाड़ी केंद्र भवन मनरेगा योजना के तहत बनाए जाएंगे। और ये देख लीजिए मीटिंग वगैरह भी हो गई जिला प्रशासन। और आप लोगों को आगे लेकर के चलते हैं, इसको लेकर के और क्या जो खबरें हैं, कितना पैसा है, क्या सब जारी किया गया, वो सब हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो एडीसी डॉक्टर मुनीष नागपाल ने कहा कि जिले में चौंतीस नए आंगनबाड़ी केंद्र भवन मनरेगा योजना के तहत बनाए जाएंगे। इन भवनों का निर्माण पंचायती राज विभाग द्वारा करवाया जाएगा। प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र भवन के निर्माण कार्य पर जो नौ लाख उनसठ हजार पचानवे हजार रुपये जो है वो इतने की राशि खर्च की जाएगी। ये समझ लीजिए नौ लाख पचानवे हज़ार, लगभग दस लाख है, पाँच हज़ार कम है, तो ये समझ लीजिए दस दस लाख रुपये में आपके वो आंगनबाड़ी केंद्र बनाए जाएंगे। तो अच्छी बात है। आंगनबाड़ी जो जहाँ पे जितने केंद्र वगैरह थे, आपको बता दूं भवनों की हालत मैंने अपने चैनल पर बराबर दिखाई, जो लोग आप लोग वीडियो देख रहे होंगे उनको पता होगा। तो कहीं ना कहीं हम लोगों का ये परिणाम आज निकल के सामने आ रहा है कि भवनों को लेकर के भी अब जो है सरकार कुछ सचेत रही है, तो अच्छी बात है। इसीलिए कहता हूँ वीडियो को शेयर दोस्तों जरूर किया करें इधर उधर, ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ेंगे तो आवाज़ उठा पाएंगे हम लोग आप लोगों को लेकर। तो एडीसी लघु सचिवालय के जो सभागार है में आयोजित जिला स्टाफ फोर्स की बैठक में अध्यक्षता कर रहे थे। तो ये आप आपको और इसको लेकर के थोड़ी खबर बता दूं, उन्होंने बताया कि राज्य सरकार द्वारा जो है जींद जिला को एक और बड़ी सौगात देते हुए चौंतीस नए आंगनबाड़ी केंद्र बनाने की मंजूरी प्रदान की गई है। इसके लिए जो जिला परिषद को तीन करोड़ अड़तीस लाख तीस हज़ार रुपये इतनी राशि जो है प्राप्त भी हुई भी, ये भी दोस्तों हो चुकी है। और आगे चलते हैं, जैसा कि आंगनबाड़ी केंद्रों में पर्याप्त मात्रा में पोषाहार उपलब्ध करा कराएँ अधिकारी वर्मा वर्मा जी बोल रहे हैं। तो तो हमीरपुर से यह खबर है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को लेकर। योजना के जो है इसके अंतर्गत जिला जो स्टाफ फोर्स कमेटी की समीक्षक बैठक सोमवार को डीसी डॉक्टर ऋचा शर्मा के द्वारा वहाँ पे की गई है। और ये सारी खबरें आप लोगों को दोस्तों कैसी लगी वीडियो के माध्यम से हमको कमेंट करके ज़रूर बताएँ, क्योंकि कमेंट करने का एक जो जरिया है हमारी आपकी आवाज़ मेरे तक पहुंचने का, क्योंकि मेरी आवाज़ तो आप तक पहुंच रही है, आप लोग वीडियो देख रहे हैं, लेकिन आपकी आवाज़ मेरे पास भी आनी चाहिए ना, तो आप लोग कमेंट ज़रूर किया करें, अपनी राय दें, अपना मत दें, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों। और भी जो खबरें हैं हम बराबर खबरें लाते हैं सभी राज्यों से, तो जहाँ से आज इस वीडियो में नहीं है तो हो सकता है शाम को आ जाएँ आप लोगों के लिए या कल आ जाएँ, तो आप लोग बने रहिए, हमेशा जो है खबरें देखते रहिए और आप लोगों को जो है बराबर चैनल पर वीडियो मिलते रहेंगे। और हम भी कामना करते हैं कि आप लोगों की दिवाली अच्छे से गुजरे, लेकिन जो है दिवाली तो तभी अच्छी गुजरती ना जब हम लोगों का मानदेय टाइम पर आ जाता, तो कहीं ना कहीं सारी राजनीति यूपी से ही शुरू होती है और इसका असर देखने को जल्द ही मिलेगा। और यूपी वगैरह में भी अब बताइए चार हज़ार रुपये आए हैं, इससे क्या होगा? बहुत से जगह वो भी नहीं है, कोई कह रहा है एक हज़ार आए हैं, अब बताइए एक हज़ार किस आधार पर जो सरकार ने लोगों को दिए हैं, अब बताइए। और रही बात सम्मेलन की, जो बताया जा रहा है कि बुलाएंगे पंद्रह से उन्नीस, तो वो भी देख लेंगे हम लोग। आज तक हम लोग वेट करते आए हैं दो इतने साल तक, दो साल तो हम अब दो सप्ताह में क्या हम लोगों का जाता है, बिल्कुल देखेंगे। और ये भी देख लेना, अगर कुछ नहीं हुआ तो जुमला ही निकलेगा, हो जाए तो उससे अच्छी बात ही क्या है। मैं तो चाहता हूँ हो जाए और मैं भी आप लोगों से जो है फ्री हो जाऊँ, आप लोगों के लिए कुछ दूसरा कंटेंट ढूंढ के लाऊं और आप लोगों को अच्छी अच्छी जो है मोटिवेशनल बातें बताऊं, तो ये सब चीज़ें हैं। लेकिन हमें नहीं लग रहा है कि ये सरकार जो है जल्द सुनने वाली है। आप लोग जैसा कि हमेशा कहते रहते हो, कहते हो कि अंधरी गूंगी जो है बहरी सरकार, तो कुछ ऐसा ही आप लोगों को भी दिख रहा है, हमें भी दिख रहा है। तो देखते हैं फिर नौ तारीख की बैठक में क्या होता है और उस, उसको लेकर जो भी कार्रवाई होगी और जो भी निर्णय लिए जाएंगे वो आप लोगों को मैं जल्द ही दे दूंगा दोस्तों। धन्यवाद।